Hello friends, welcome to my channel Ask English and I am Saroj Kumar Singh, your English trainer, जहां आप सीखते हो english थ्रू हिंदी। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग है और अक्सर ENGLISH स्पीकिंग की बात हो या फिर एसे राइटिंग की, जब कभी भी बड़े-बड़े सेंटेंस या पेचीदा सेंटेंस आ जाते हैं तो हमारी राइटिंग स्किल हो या फिर स्पीकिंग, उस पर ब्रेक लग जाता है। एग्जाम्पल के लिए इस सेंटेंस को आप देखो, आज़ादी से पहले भारत में पूंजीवाद, सामंतवाद तथा उपनिवेशवाद का शासन था। अगर मान लो आप भारत की आज़ादी के बारे में english में ऐसे लिख रहे हो या फिर स्पीच दे रहे हो तो इस प्रकार के सेंटेंस में अक्सर अटक जाते हो। आप विश्वास करो, अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा बिना स्किप किए हुए तो ज़िंदगी में कभी नहीं अटकोगे और इससे भी ज़्यादा मुश्किल सेंटेंस आसानी से बनाओगे। ऐसे बाय द वे इसको हम बोलेंगे there was governance of capitalism, feudalism and colonialism in India before liberty. इस सेंटेंस को और भी डीपली जानेंगे, बट सबसे पहले हम आसान आसान सेंटेंस से सीखेंगे। यस, तो आज हम सीखेंगे USE OF THERE. एक THERE के बारे में तो सबको ही जानता है, जिसका मतलब होता है वहाँ। तो इसके बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, फिर भी एक हल्का सा झलक देख लेते हैं। ये जो सेंटेंस है, वे लोग वहाँ जाएंगे, दे विल गो THERE. आपको वहाँ पढ़ना चाहिए, यू शुड स्टडी THERE. मैं वहाँ एक घंटे बैठा, I sat there for an hour. In sentence को आप देखोगे तो THERE का यूज वहाँ के लिए किया जा रहा है। एक छोटा सा ट्रिक है, ये याद कर लो। अगर THERE वाक्य के अंत में या फिर बीच में आए तो इसका मतलब वहाँ होता है, पर अगर वाक्य के शुरू में आए तो उसे हम इंट्रोडक्टरी THERE बोलते हैं और वो साइलेंट होता है। इंट्रोडक्टरी THERE किसी अनिश्चित व्यक्ति, वस्तु की स्थिति या मौजूदगी दिखाने के लिए किया जाता है। अगर किसी सेंटेंस में डूअर का पता न चल रहा हो, मतलब अनिश्चित है, या फिर उस सेंटेंस के सब्जेक्ट का पता ना चले, तो उन सेंटेंस को हम THERE से स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल, एक राजा था, वाज अ किंग। क्या ये सही लग रहा है? नहीं ना, यहाँ पर कुछ तो मिसिंग है। यस, यहाँ पर मिसिंग है हमारा सब्जेक्ट। तो जहाँ सब्जेक्ट का पता ना चले वहाँ यूज करेंगे THERE का। There was a king. अकबर एक राजा था, अकबर वाज अ किंग। यहाँ पर सब्जेक्ट के बारे में हमें मालूम है, सो यहाँ पर THERE का यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर सब्जेक्ट अकबर है, सो अकबर एक राजा था, Akbar was a king. THERE के यूज के बारे में जानने के साथ यह भी आप अपने दिमाग में रख लो कि किसी भी सेंटेंस की शुरुआत, किसी भी सेंटेंस की शुरुआत प्रीपोजिशन से नहीं करते हैं। ये जो लिस्ट है इन्हीं को प्रीपोजिशन कहते हैं और सेंटेंस की शुरुआत तो इनसे कभी नहीं करते हैं।
आओ इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। मेरे गांव में एक साधु है। सबसे पहले आपको इस प्रकार के सेंटेंस में प्रीपोजिशन कहाँ लिखा हुआ है वो देखना है, और प्रीपोजिशन और उससे पहले आने वाले वर्ड का यूज हम सेंटेंस के लास्ट में करेंगे। आप इस एग्जाम्पल को देखो, मेरे गांव में एक साधु है। इस सेंटेंस में प्रीपोजिशन है मैं, तो हमें क्या करना है, मेरे गांव में, इसकी, इसको हम बाद में ट्रांसलेट करेंगे। अब क्या बचा, एक साधु है, तो पहले हम इसकी english लिखेंगे, एक साधु है, इज अ सेंट, या फिर ए सेंट इज, नहीं, ये दोनों गलत है। एक्चुअली इसमें सब्जेक्ट का पता नहीं चल रहा है, इसलिए इसे हम देयर से बनाएंगे। तो बनेगा there is a saint and last में लगा देंगे मेरे गांव में, तो बनेगा इन माई विलेज। तो हमारा कंप्लीट सेंटेंस बना there is a saint in my village. इस प्रकार के जो सेंटेंस होते हैं ना, वो होते तो स्टार्ट देयर से, बट इनका कोई अर्थ नहीं होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। मंदिर के सामने एक बड़ा तालाब था। इस सेंटेंस में भी हम मंदिर के सामने को बाद में बनाएंगे। क्यों? क्योंकि इस प्रकार के सेंटेंस में जहां सब्जेक्ट का अभाव हो वहां प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन के पहले वाले सेंटेंस को बाद में बनाते हैं। अब क्या बचा, एक बड़ा तालाब था, तो इसका बनेगा there was a big pond, और उसके बाद ऐड कर देंगे मंदिर के सामने, in front of temple. There was a big pond in front of temple. Table पर एक किताब है, टेबल पर को आप हटा दो तो बचा क्या, एक किताब है, देयर इज अ बुक, और लास्ट में टेबल पर जोड़ दो, there is a book on the table. दिमाग में गंदगी है, there is a bad idea in the mind. नदियों में पानी है, there is a water in the river. Same rule लगेगा, जहाँ भी प्रीपोजिशन आए वहाँ से कट लगा दो और उसके बाद जो बचा उसे पहले बनाओ, जैसे पानी है। अब इसका तो इज वाटर तो नहीं बनेगा, अटपटा सा लग रहा है, तो इसलिए यहाँ देयर यूज करेंगे। सिंपल सा फंडा है, जहाँ ना पता चले क्या लगाएं तो वहाँ देयर का यूज करें। ये तो थे आसान आसान से सेंटेंस। अब कुछ सीखते हैं एडवांस USE OF THERE. अभी तक हमने सीखा इज, आर, वाज, वर वाले छोटे मोटे सेंटेंस, बट देयर के साथ इन सब का भी यूज कर सकते हैं। प्रेजेंट टेंस में हम सिंगुलर की बात करते हैं तो इज का यूज करते हैं, बट जब प्लूरल की बात करते हैं तो आर का यूज करते हैं। और जब पास्ट की बात होगी तो एक के लिए वाज और एक से ज़्यादा है तो वर।
और फ्यूचर के लिए हम विल बी का यूज करते हैं। एग्जाम्पल, एक प्रॉब्लम होगी, there will be a problem. इस तरह आप may be, might be, can be, should be, could be, would be, must be का यूज कर सकते हो। जैसे आप इस सेंटेंस को देखो, उस क्लास में कुछ बेंच होनी चाहिए, there should be some benches in that class. यही है इंट्रोडक्टरी देयर। कुछ है नहीं, बस आपको ध्यान रखना है जब कभी सेंटेंस में कुछ मिसिंग सा लगे तो लेके आ जाओ देयर को। अब इसी एग्जाम्पल को देख लो, इस बाइक में पेट्रोल नहीं है, इस बाइक में को अलग करो, बचा पेट्रोल नहीं है, तो बनेगा देयर इज नो पेट्रोल, और लास्ट में ऐड कर दो बाइक में, that means there is no petrol in this bike. इसी तरह अगर आपको सवाल पूछना हो तो वो भी देख लेते हैं। मान लो आप किसी दुकान में गए और आपने पूछा चीनी है क्या, तो आप क्या बोलोगे, इट्स शुगर। कुछ अटपटा सा नहीं लग रहा है। इसका करेक्ट सेंटेंस बनेगा इज देयर शुगर. तुम्हारे परिवार में कितने सदस्य हैं, how many members are there in your family. But अक्सर आपने सुना होगा how many members in your family, जो कि सरासर गलत है, बट आप तो ऐसी गलती मत करना। ये था देयर का यूज, जिसे मैंने बहुत ही आसान शब्दों में समझाने की कोशिश किया हूँ। अब आ जाओ उस सेंटेंस के बारे में जिससे हमने वीडियो स्टार्ट किया था। आज़ादी से पहले भारत में पूंजीवाद, सामंतवाद तथा उपनिवेशवाद का शासन था। इसमें क्या करना है, आपको प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन से पहले के सेंटेंस को बाद में बनाना है। तो हमारे पास क्या बचा, पूंजीवाद, सामंतवाद और उपनिवेशवाद का शासन था। सिंपल है, जहां हमें पता ना चले कि कैसे स्टार्ट करें तो स्टार्ट करो with there. That means there was governance of capitalism, feudalism and colonialism, और लास्ट में ऐड कर दो इन इंडिया बिफोर लिबर्टी। अब आज से बनाते रहो इससे भी मुश्किल मुश्किल सेंटेंस देयर के साथ। ये था इंट्रोडक्टरी देयर का यूज। मैं समझ सकता हूँ वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, इसलिए मैं इसका पार्ट टू लाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि देयर के साथ मेन वर्ब का इस्तेमाल कैसे करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के बीच शेयर करो। Thanks for watching Ask English and don't forget subscribe, like and share.